बता रहा हूं, प्रैक्टिकल एकदम सही बता रहा हूं। आपने यूट्यूब पर पता नहीं अनगिनत कितनी ऐसी वीडियो देखी होंगी जो आपको बताते हैं ये करो वो करो, लेकिन होता कुछ नहीं। लेकिन जो मैं बता रहा हूं इसको करके देखो, रिजल्ट गारंटी देता हूं उस चीज का रिजल्ट मिलेगा। अगर ना मिला तब आप कहना, चैनल को छोड़ देना, अब दोबारा इस चैनल पर कभी मत आना अगर रिजल्ट ना मिला। ऐसा हो नहीं सकता कि इस साधना से रिजल्ट ना मिले। ओम नमः शिवाय। सभी भक्तों को जय श्री राम। आप भक्तों की कमेंट्स थी कि गुरुजी हमें श्री Hanuman Ji की कोई पावरफुल साधना बता दीजिए जिसको हम बड़े आसानी तरीके से हम कर सकें और Hanuman Ji के दूत हमें प्राप्त हो जाएं, या Hanuman Ji के कोई गण, Hanuman Ji की कोई शक्ति हमें प्राप्त हो जाए जिससे हम पर्चा बना सकें, लोगों की समस्याओं का समाधान कर सकें, लोगों की जटिल समस्याओं का हम समाधान कर सकें और हम भी जगत में रहकर संसार में पीड़ित व्यक्तियों के समाधान कर सके, उनकी समस्याओं का समाधान कर सके। आप दरबार लगाना चाहते हैं या आप लोगों की समस्याओं का समाधान करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज मैं आपको वो चीज बता रहा हूं जो हमारी खुद की की हुई है और हमने कुछ समय पहले इस प्रयोग को किया और रिजल्ट बहुत बढ़िया मिला। जो चीज बता रहा हूं ये शास्त्र प्रमाणित है, प्लस हमारा खुद का प्रैक्टिकल किया हुआ प्रयोग है, ऐसे नहीं बता रहा हूं, हमारा खुद का प्रैक्टिकल किया हुआ प्रयोग है। क्या करना है, किस तरीके से करना, आइए समझ लेते हैं। आपको किसी भी महीने का कोई शुभ दिन देख लेना है, जैसे कि आगे आगे गुप्त नवरात्रि आ रहे हैं, गुप्त नवरात्रि आ रहे हैं, साल में दो गुप्त नवरात्रि आते हैं, दो प्रत्यक्ष नवरात्रि आते हैं। तो या तो आप नवरात्रि में देख लीजिए या श्रावण मास में कर सकते हैं, या फिर ऐसे किसी भी महीने में शुक्ल पक्ष के प्रतिपदा से, शुक्ल पक्ष के प्रथम दिन से आप इस उपाय को कर सकते हैं। आपको करना क्या है, सर्वप्रथम तो आपको एक नारियल आपको ले लेना है। श्री Hanuman Ji की ये साधना है तो आपको सर्वप्रथम तो एक नारियल आपको लेना है, इस तरीके से नारियल आपको ले लेना है। इसके ऊपर एक लाल कपड़ा, इस प्रकार का एक लाल कपड़ा आपको इसके ऊपर बांध लेना है और इसके ऊपर कुछ पैसे, इसके ऊपर कुछ पैसे आपको रखकर लाल एक कलावे से, ये कलावा जो हाथ में बांधते हैं Hanuman Ji के हाथ में कलावा बंधा हुआ, ये कलावा, ये जो कलावा होता है, ये कलावा, इस कलावे से आपको उस पैसे और लाल कपड़े को इसके ऊपर बांध देना है। इसके साथ में आपको कुछ सामान लेना है, आप समझ लेना वो सामान क्या क्या लेना है। वो सामान आपको चाहिएगा कम से कम कम से कम पांच लड्डू तो होने चाहिए, ज्यादा आपका सामर्थ्य पांच मोतीचूर के लड्डू या फिर इमरती के पांच पीस, ध्यान से समझ लेना, इमरती या फिर आपको बूंदी के पांच लड्डू आपको ले लेने हैं।
उन पांच लड्डू के ऊपर आपको दो दो लौंग रखनी है, या इमरती है तो उनके ऊपर दो दो लौंग आपको रख देनी है, उनके ऊपर दो दो लौंग आपको रख देनी है। ये आपका भोग हो गया। साथ ही आपका Hanuman Ji का सिंदूर, ये Hanuman Ji का सिंदूर, इसके पैकेट आते हैं, ये बहुत सारे पैकेट रखे हुए हैं सामने। तो ये Hanuman Ji के एक सिंदूर का पैकेट प्लस थोड़ा सा चमेली का तेल की शीशी आती है, पूजा वाली चमेली के तेल की शीशी। साथ ही यदि जिस मूर्ति के लिए आप लेकर जा रहे हैं उनके यदि वस्त्र ले सकते हैं तो अति उत्तम है, नहीं ले सकते तो कोई बात नहीं। फिर आपने क्या करना है, गले में डालने के लिए एक पटका आता है, राम नाम का एक पटका आता है, या इस तरह का साफा आप भगवा एक साफा भी आप ले सकते हैं Hanuman Ji के लिए। लंगोट, क्योंकि खाली बहुत सारे साधक क्या करते हैं, खाली लंगोट चढ़ाते हैं, लेकिन वो लंगोट मंदिर में किसी भी तरह की यूज नहीं होती। अब मान लिया हम लंगोट के साथ पूरा वस्त्र पहनाते हैं, लंगोट आप पहना कर जाएंगे, हम उसको अगले दिन ही खोल कर रख देते हैं। कारण क्योंकि ये जो वस्त्र पूरा एक सेटिंग है ये बिगड़ जाता है सिस्टम, नीचे लंगोट दूसरे बांध दी, ऊपर वस्त्र दूसरे हो गए तो वो बिगड़ जाता है सिस्टम। इसीलिए तो पूरा वस्त्र हो, अन्यथा आप एक राम नाम का साफा आप ले लीजिए, राम नाम का पटका आप ले लीजिए। तो ये सब सामान लेकर आपको शुक्ल पक्ष के प्रथम दिन, चाहे नवरात्रि का हो या कोई सा भी शुभ शुक्ल पक्ष के प्रथम दिन लेकर श्री Hanuman Ji के चरणों में आपने अर्जी लगानी है। खुद ही लगा लेनी, किसी को पंडित को या किसी को कहने की आवश्यकता नहीं है। सब सामान अपने हाथ में ले लीजिए, लड्डू ले लीजिए, चमेली का तेल ले लीजिए, सिंदूर ले लीजिए, नारियल ले लीजिए, उसके ऊपर कुछ पैसे लाल कपड़े बंधे हुए और कलावे से बांधकर ये सब सामान लेकर श्री Hanuman Ji के सामने और मिठाई के ऊपर दो दो लौंग, मोतीचूर के लड्डू या फिर इमरती, श्री Hanuman Ji के सामने आप प्रार्थना करेंगे कि हे Hanuman Ji, हे Balaji महाराज, हे अंजनी कुमार, श्री रामचंद्र जी के प्रिय दुलारे, मैं आपसे प्रार्थना करता हूं, हे Hanuman Ji, मैं आपके चरणों में यह अर्जी लगाता हूं, मेरी यह अर्जी आप स्वीकार करें। अर्जी किस प्रकार लगानी है? हे Hanuman Ji, मैं जग कल्याण हेतु आपके दूत, आपकी कोई शक्ति प्राप्त करना चाहता हूं, जिससे संसार में लोगों की समस्याओं का समाधान करने में मेरा भी योगदान हो और लोगों की जटिल समस्याओं का मैं भी समाधान कर सकूं। प्रभु, मैं आपका दरबार लगाना चाहता हूं। प्रभु से इसलिए इस चीज के लिए इजाजत लें और अपनी अर्जी उनके चरणों में लगाएं। ये सब सामान आप प्रार्थना करके पुजारी जी हैं तो उनसे Hanuman Ji के चरणों में रखवा दें, अन्यथा खुद Hanuman Ji के चरणों में ये अर्जी लगाकर वहां पर रख आनी है। अब आपने क्या करना है, अब आप ध्यान से समझ लीजिए। चाहे तो इस प्रयोग को आप मंदिर में भी कर सकते हैं, ये करिए, ये प्रयोग तो मंदिर में करना, इसके बाद जो साधना, उस साधना को चाहे तो आप मंदिर में करें या फिर अपने घर पर भी इस साधना को कर सकते हैं। जो साधना मैं बता रहा हूं, ये अर्जी आपको मंदिर में ही लगा कर आनी है। आपने करना क्या है, अपने घर आप आ गए, शुक्ल पक्ष के प्रथम दिन ही आपने क्या करना है, घर पर जाकर यदि घर पर पूजा करें तो घर पर ही अपने जो पूजा का स्थान है, आपने चौकी लगाई हुई है तो पूजा स्थान पर बैठकर वहां संकल्प ले सकते हैं, या अपने मंदिर में बैठकर पूजा करें तो वहां कर सकते हैं। आपने एक लोटा जल आपने रखना है पूजा में। आपने श्री Hanuman Ji की की एक जोत जलानी है, अखंड जोत। तिल के तेल की अगर जला सकते हैं, तिल के तेल की, अगर घी की आप जला सकते हो तो अत्युत्तम है, देसी घी की, नहीं तो तिल के तेल की आप जोत जला दें। अखंड जोत जला दी है आपका, आपको एक अखंड जोत जला लेनी है और वह जोत आपकी बुझनी नहीं चाहिए, जलती रहनी चाहिए, क्योंकि ये जो साधना थोड़ी लंबी चलेगी। साधना सरल है, ज्यादा मेहनत का काम नहीं है। साधनाओं के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है तभी जाकर साधनाएं सिद्ध होती है, इतनी जल्दी नहीं होती। देखो, कुछ पाने के लिए कुछ खोना तो पड़ता ही है। जो चीज मैं बता रहा हूँ बता रहा हूँ प्रैक्टिकल एकदम सही बता रहा हूँ। आपने यूट्यूब पर पता नहीं अनगिनत कितनी ऐसी वीडियो देखी होंगी जो आपको बताते हैं ये करो वो करो, लेकिन होता कुछ नहीं। लेकिन जो मैं बता रहा हूँ इसको करके देखो, रिजल्ट गारंटी देता हूँ उस चीज का रिजल्ट मिलेगा। अगर ना मिला तब आप कहना, चैनल को छोड़ देना, अब दोबारा इस चैनल पर कभी मत आना अगर रिजल्ट ना मिला। ऐसा हो नहीं सकता कि इस साधना से रिजल्ट ना मिले। तो आपने श्री Hanuman Ji के इस प्रकार यहाँ पर जोत जलानी है। श्री Hanuman Ji की आपने फोटो रख लेनी है, श्री राम दरबार की आप फोटो लगा लीजिए, कैलेंडर लगा लीजिए, जो भी आपके पास उपलब्ध हो। लाल कपड़ा बिछाकर चौकी आप सजा लीजिए अपने घर पर या मंदिर में, तो मंदिर में आप या Hanuman Ji के सामने भी साधना को कर सकते हैं। किसी को कुछ बताने की आवश्यकता नहीं। आपने एक अखंड जोत आपने यदि मंदिर में कर सकते हैं, जैसे कि आप मंदिर में रहते हैं तो आप मंदिर में कर सकते हो, पुजारी के संपर्क में रहकर वहां कर सकते हो तो वहां कर लीजिए, अन्यथा अपने घर पर कर लीजिए। चौकी लगाकर आप वहां पर कीजिए। आपने जो जल का लोटा रखा हुआ उसमें से थोड़ा जल अपने हाथ में लेना है। आपने बोलना है कि अपना नाम बोलना है, मैं अपने पिता का नाम बोलना है, अपना गोत्र बोलना है, बोलना है कि हे Hanuman Ji, हे Balaji महाराज, मैं आपका दरबार लगाने हेतु आपकी हनुमान चालीसा की साधना कर रहा हूं, आप मेरे ऊपर अनुकंपा करने की कृपा करें। यह बोलकर आपको श्री Hanuman Ji के चरणों में आपने वहां पर छोड़ देना है, ये संकल्प छोड़ देना है। अब आपने चाहे तो इस प्रकार की रुद्राक्ष की माला ले लीजिए, रुद्राक्षी चाहे तो रुद्राक्षी माला ले लीजिए, और माला को जब जाप करें तो उसे कपड़े के नीचे ढककर करें, खुले में मत करना, कपड़े नीचे ढकी होनी चाहिए, या गोमुखी ले ले, गोमुखी में डालकर करें। या फिर आप लौंग ले लीजिए, कितनी, एक सौ आठ लौंग आपको ले लेनी है बिना टूटी हुई, एक सौ आठ लौंग आपने ले लेनी है एक कटोरी में, दूसरी कटोरी खाली। अब आपने हनुमान चालीसा को पढ़ना है, उससे पहले क्या करना है आपने, ये तो आपने क्रिया करनी है, उससे पहले क्या करना है आपने संकल्प लेने के बाद, डायरेक्ट संकल्प लेने के बाद में आपने ध्यान करना है श्री रामचंद्र जी का। मंत्र मैं बता दे रहा हूं, ओम राम रामाय नमः, ओम राम रामाय नमः, ओम राम रामाय नमः। इस मंत्र का आपने सिर्फ और सिर्फ एक माला जाप करनी है। और इसके अलावा भी आप मोबाइल में चलाकर पूजा की जिस समय तैयारी कर रहे हैं उस समय आप अपने घर में राम नाम की धुन लगाकर रखनी चाहिए, घर में धुन लगाकर रखनी चाहिए। जिस कमरे में आप पूजन कर रहे हैं, पूजा कर रहे हैं, जिस स्थान पर कर रहे हैं, कोशिश रखिए वहां पर कोई महिला ना जाए। महिलाओं में आपकी माता जा सकती है, लेकिन वो भी अगर यदि पवित्र है तो।
छोटी बच्ची जा सकती है, महिलाएं उस कमरे में वर्जित रहेंगी। एक ही कमरा है आपका, दो कमरे नहीं है, तो ऐसी स्थिति में मजबूरी है। लेकिन अगर स्त्री अपवित्र है तो वह फिर उस कमरे में नहीं जाएगी। इसके लिए आपको पहले सोचना पड़ेगा। इसलिए एक कमरा एकांत में आप पहले तो ये आप ले लीजिए, एकांत कमरा आपको चाहिएगा, या निर्जन स्थान में कहीं सुनसान स्थान पर भी आप जलाशय के किनारे या कहीं स्थान पर जहां पर आप पूजा कर सकते हैं ऐसे स्थान पर करें। जो आपको कहीं ना कहीं पर व्यवस्था करनी पड़ेगी। देखो कि कुछ पाने के लिए कुछ तो मेहनत तो करनी पड़ेगी, आपको व्यवस्था तो बनानी पड़ेगी, बिना व्यवस्था के नहीं हो पाएगा। क्योंकि Hanuman Ji की सिद्धि साधनाओं में नियम बहुत कड़े होते हैं। जब हम Hanuman Ji की साधनाएं करते हैं तो बड़े कड़े नियमों का हम पालन करते हैं, तब जाकर कुछ चीजें हमें प्रत्यक्ष दिखाती दे, देती है कंटिन्यू। लेकिन उसके लिए फिर भी हम जो भी नियम होते हैं वो नियम के आधार पर ही आज भी पूजा करते हैं। ये नहीं कि सिद्धि की जिस समय प्राप्त की तो उस समय हमने नियमों का पालन किया, उसके बाद भी नियमों का पालन नहीं कर रहे, ऐसा नहीं है। नियम उसका पालन उसके बाद भी करते हैं, ज्यादा नहीं, थोड़ा कम कर लेते हैं, लेकिन करते जरूर हैं। तो आपने क्या करना है, आपने हनुमान चालीसा का पाठ करना है। हनुमान चालीसा का पाठ किया तो आपने जो लौंग रखी हुई है कटोरी में, इधर दूसरी खाली कटोरी, तो एक लौंग उठाकर इधर से इधर आपने रख देनी। इस प्रकार आपने एक सौ आठ बार, एक बार में एक सौ आठ बार आपने जाप करना है हनुमान चालीसा का, एक सौ आठ बार। या आप रुद्राक्ष माला ले लीजिए, उससे आप ध्यान कर बैठकर आप जाप करें। आपके लगेंगे तीन घंटे। तीन घंटे में एक सौ आठ बार हनुमान चालीसा का पाठ हो जाता है तीन घंटे में। अब आपने, मैंने आपको बताया कि इस तरीके से आपको करना। शुरुआती तौर में आपने श्री रामचंद्र जी की स्तुति की, उसके बाद में आपने गणेश भगवान जी का आह्वान किया, ओम श्री गणेश आनंद श्री गणेश आनंद श्री गणेश श्री गणेश भगवान जी का आपने आह्वान किया और आपने भगवान शिव का आह्वान किया। चाहे तो आप श्री रामचंद्र जी के स्तुति करने से पहले आप श्री गणेश भगवान जी का आह्वान कर सकते हैं या उसके बाद कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कुल मिलाकर गणेश जी का ध्यान करना अति आवश्यकता है। फिर अपने आप पितृ, जो आपके पितृ पितरों को प्रणाम कर ले, अपने घर की कुल देवी देवता को प्रणाम कर ले, धरती माता को प्रणाम कर ले, आसन को प्रणाम करें, क्योंकि जिस आसन पर बैठकर आप साधना कर रहे हैं वह आसन भी पवित्र होना चाहिए और उस आसन पर आप ही बैठने चाहिए। ऐसा नहीं कि कभी कोई बैठ रहा कभी कोई बैठा, आसन भी पवित्र होना चाहिए। तो आसन भी आपका सिद्ध होता है, तो आसन पर दूसरों को नहीं बैठना चाहिए। आसन को प्रणाम कर ले, धरती माता को प्रणाम कर ले, उसके बाद में हनुमान चालीसा एक सौ आठ बार आपको जाप करना है। आपने एक सौ आठ बार जाप किया, तीन घंटे आपके लगे, एक दिन की क्रिया बता रहा हूं। उसके बाद में आपने कपूर जलाकर या फिर गाय के कंडे, गाय के उपले गोसे जलाकर, थोड़े से गोसे, आधा गोसा या थोड़ा सा गोसा आप लगा ले लीजिए, उसके ऊपर कपूर धरकर जला लीजिए। उसको थोड़ा पहले आप अंगार आग जलाकर थोड़ा जला लीजिए गोसे को। जब आधा जल जाए वो या थोड़ी करसी आधी जल जाए तो उसको किसी पात्र में रखकर उसके ऊपर कपूर डालकर आग जला लीजिए और घी के छींटे मारकर उसको अग्नि प्रज्वलित कर लीजिए। अग्नि जब आपकी प्रज्वलित हो जाए तो आपने जो लौंग आपने एक सौ आठ रखी उनका यूज नहीं करना, वो तो उठाकर आपने अलग रख देनी, क्योंकि हर रोज आपको जाप में वही चाहिए, या फिर रुद्राक्षी माला से जाप करें। अलग से आपको लौंग ले लेनी है, दो लौंग आपने लेनी है, उन दो लोगों को आप हाथ में ले लीजिए और हनुमान चालीसा का पाठ करें और सुहा बोलकर अग्नि में समर्पित कर दें श्री Hanuman Ji को। इस प्रकार आपने दस आहुति देनी है एक दिन में, एक सौ आठ बार जाप प्लस दस आहुति गाय हनुमान चालीसा की। आप जाप चाहे रुद्राक्षी माला से करें चाहे लौंग से करें, वो आपके ऊपर डिपेंड है। तो आपने ये आपकी एक दिन की क्रिया रहेगी। भोग जो आपने उसके बाद में Hanuman Ji का जो भोग रखा हुआ है, वह भोग जो भी आप रखना चाहते हैं अपने साथ में, हर रोज कोई भी चीज कोई भी चीज आप परिवर्तन कर सकते हैं। भोग आज गुड़ चना रखा है, अगले दिन आप मोतीचूर के लड्डू रख सकते हैं, तीसरे दिन आप अन्य कोई भोग रख सकते हैं। इस प्रकार जो भी भोग आप रख रहे हैं आप चेंज कर करके रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपने भोग थोड़ा सा भोग दस आहुति देने के बाद में, हनुमान चालीसा दस आहुति देने के बाद में उसी अंगारी पर ही आपने भोग दे देना है। बस ये कार्य आपका एक दिन का रहेगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा। आसन बिछाना है, आसन के ऊपर आपने बैठना है, लाल रंग का आसन होगा उसके ऊपर बैठ जाएंगे। कोशिश रखिए लाल रंग के वस्त्र हो। आप करें भगवान शंकर की करें, अपने घर की कुल देवी देवताओं की स्तुति करें, अपने पितरों की करें, और उसके बाद में आपने धरती माता आसन को प्रणाम करके आपने इस साधना को हनुमान चालीसा को पाठ करना है। ये एक दिन की क्रिया रहेगी। इस तरीके से ये क्रिया आपकी कंटिन्यू चालीस दिन तक चलेगी। जी हाँ, ये क्रिया कंटिन्यू चालीस दिन तक चलेगी। इसमें आप अपने हिसाब से तोड़ मरोड़ ना करें। हम मैंने नवरात्रों में प्रारंभ करने के लिए बताया है, खत्म करने के लिए नहीं बताया कि नवरात्र गुप्त नवरात्रि या प्रत्यक्ष नवरात्रि में आप प्रारंभ करेंगे, खत्म आपकी चालीस दिन बाद ही होगी जाके। तो कंटिन्यू चालीस दिन तक आपकी यही क्रिया चलती रहेगी। चालीस दिन तक आपको इसी तरीके से करना है, लेकिन चालीस दिन नहीं हो पाएंगे, मैं गारंटी से कहता हूं। जैसे ही आपके ग्यारह दिन निकलेंगे, ग्यारह दिन के बाद जो आपको अनुभव होंगे बड़े ही महत्वपूर्ण अनुभव होंगे। इस बीच में जितने भी मंगल आएंगे सभी मंगल में आपको मंदिर में अवश्य हाजिरी देनी है। मंगल में आप जाए, प्रत्येक मंगलवार को Hanuman Ji के मंदिर में जाए, भोग प्रसाद जो भी आपके पास उपलब्ध है, बूंदी होता है, गुड़ गुड़ चना उपलब्ध है, मोतीचूर के लड्डू उपलब्ध है, बेसन के लड्डू उपलब्ध है, या जो इमरती उपलब्ध है, बतासे उपलब्ध है, ये जो कुछ भी आपके पास उपलब्ध है वह श्री Hanuman Ji के चरणों में भोग अवश्य लगाकर आना है और अपनी साधना के को में सफलता हेतु उनसे प्रार्थना करनी है। आपके जैसे ही ग्यारह दिन व्यतीत होंगे उसके बाद में आपको किसी भी दिन आपको रात्रि में स्वप्न में आपको श्री Hanuman Ji एक बड़े ही विशाल रूप में, एक बूढ़े रूप में आपको दिखाई दे सकते हैं, या फिर एक नौजवान के रूप में भी आपको दिखाई दे सकते हैं। वैसे मैं आपको अपना बता दूं एक्सपीरियंस कि Hanuman Ji व्हाइट यानी कि सफेद व्हाइट बालों में एक ओल्ड उम्र के विशालकाय शरीर वाले Hanuman Ji दिखाई देते हैं। तो आपको प्रत्येक साधक को अलग अलग रूप में दिखाई दे सकते हैं, लेकिन दिखाई देंगे अवश्य, दिखाई अवश्य देंगे। रात्रि में आपको वानर भी दिखाई देंगे, घबराए नहीं, ये सफल साधना की सफलता के सूचक होते हैं, इनसे बिल्कुल ना घबराएं। तो इस तरीके से आपको कंटिन्यू कर लेना है। स्वप्न में जैसे ही दिखने लगे तो समझिए आपकी साधना सफल हो रही है। आप निश्चित होकर साधना करते रहे। एक दिन ऐसा आएगा, चाहे ग्यारह दिन के बाद कभी भी आ सकता है, जिस दिन रात्रि में आपको श्री Hanuman Ji प्रत्यक्ष नहीं दिखाएंगे, इस तरह के तो मुश्किल दिखाई देंगे। ज्यादातर आपको व्यक्ति के रूप में दिखाई देंगे। एक लंबी हाइट होगी, लंबी हाइट के रूप में आपको, बुजुर्ग रूप में आपको दिखाई देंगे और आपसे कहेंगे आकर कि क्या बात है, क्यों परेशान है, क्या तुझे चाहिए। आपसे वार्तालाप करेंगे तो आप उनसे उस चीज के बारे में पहले ही अपने बात में सोच करके हमारे मन में कि मुझे क्या पूछना है, क्या बात करनी है, तो आप उनसे कहें कि मुझे जब कल्याण हेतु Hanuman Ji की कोई शक्ति, कोई दूत मुझे चाहिए होता है। बस ये आप उनसे प्रार्थना करें, वो आपका आशीर्वाद देकर जाएंगे। ये सफल साधना है, एकदम हंड्रेड परसेंट आपकी सफल होगी, गारंटी के साथ होगी। अब इसमें कुछ नियम है, उन नियमों का आप सुन लीजिए, क्योंकि बिना नियम के साधना नहीं हो सकती। नियम कैसे है, आप बहुत ही कठिन नियम होते हैं, तो कठिन भी कुछ नहीं है, कठिन सिर्फ सोचने के लिए है, हमारे लिए तो कठिन कुछ भी नहीं है। नियम कैसे है कि आप सुबह उठकर आपने स्नान किया, स्नान करने के बाद में आप जब कभी भी पेशाब करने जाएं तो कोशिश रखें कि अपनी इंद्रियों को पानी से धो दें, यानी कि आपका दोबारा पेशाब करते वक्त, कभी भी करते वक्त कपड़ों पर नहीं लगना चाहिए, कपड़ों पर नहीं लगना चाहिए, इसलिए इंद्रियों को धो दें। हो सके तो स्नान कर ले, सबसे अच्छा रहेगा। दिन में यदि दो नंबर जाना है, दो नंबर यदि आपको जाना है तो आप कपड़े निकाल कर जाएं और उसके बाद में स्नान अवश्य कर लें, क्योंकि टॉयलेट के अंदर आप उन वस्त्रों को पहनकर नहीं जाएंगे जो आपने पहने। प्रतिदिन धुले हुए वस्त्र पहने जाएंगे, प्रतिदिन धुले वस्त्र, और किसी भी व्यक्ति से आपको हाथ नहीं मिलाना है। कोई यदि मिलता है तो जय श्री राम बोलना है। और इन चालीस दिनों में आपको बिल्कुल अपनी चोंच बंद रखनी, जो जरूरी बात है सिर्फ वही बात करनी, फालतू बिल्कुल नहीं बोलना, बिल्कुल भी नहीं बोलना। एक्स्ट्रा समय सिर्फ आपका श्री सिर्फ और सिर्फ श्री रामचंद्र जी के ध्यान में व्यतीत होगा। श्री रामचंद्र जी का आप ध्यान करते रहे एक्स्ट्रा टाइम में, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। और जहां कहीं भी जिस समय भी आप बैठे, अब तो मोबाइल की सुविधा उपलब्ध है, जिस समय हमने की थी तो उस समय तो मोबाइल उपलब्ध भी नहीं होते थे, हम रेडियो बजाया करते थे। तो आप मोबाइल चला कर रखें, उसमें राम नाम की धुन आपकी चलती रहनी चाहिए। पूजा स्थान पर आए तो वहां पर भी चलते रहे, काम पर आए तो वहां पर भी चलते रहे, कम से कम बोले। और इन चालीस दिनों में आपने स्वयं भोजन बनाकर ग्रहण करना है, स्वयं बनाकर ग्रहण करना है। लहसुन प्याज को तो दूर से देखना बंद कर देना, लहसुन प्याज का आप इस समय बिल्कुल वर्जित रहेगा, इस तरह की कोई चीज नहीं। दारू मांस मच्छी तो भूल जाइए, इस चीज का तो मतलब ही नहीं बैठता। Hanuman Ji जो साधक है वो इस चीज को बिल्कुल छोड़ दे, बिल्कुल त्याग दे। लहसुन प्याज आप उसके बाद में श्री Hanuman Ji की इजाजत लेकर ग्रहण कर सकते हैं, शनिवार और मंगलवार को छोड़कर। तो ये इस समय आपको इन चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा। प्लस चालीस दिन आपको भूमि शयन करना पड़ेगा, भूमि पर आपको रहना है, श्रम पाकी श्रम पकाकर भोजन करना है, भूमि शयन यानी भूमि जमीन के ऊपर आपको सोना है। तो इन नियमों का आपको पालन करते हुए आपको ये व्यतीत करना है। चालू पूर्ण रूप से ब्रह्मचर्य का पालन करना, कोई गंदी चीज देखना, गंदे विचार करना, गंदी चीज का ध्यान करना बिल्कुल वर्जित रहेगा। यदि आप इस तरह के साधक हैं जो आप इन चीजों पर इंटरेस्ट रखते हैं, गंदी चीजों को देखते हैं, गंदी विचार रखते हैं, तो आप इन साधना को ना करें, आपको ये साधना सफल नहीं हो पाएंगे। मैं पहले बता दे रहा हूं, क्योंकि इस साधना के अंदर सबसे ज्यादा इस चीज का महत्वपूर्ण है। यदि आप इन साधनाओं को करते समय किसी लड़की को, यहां तक कि अपनी पत्नी को अपने आलिंगन या अपने शरीर से लगाते भी हैं, शरीर से स्पर्श भी करते हैं, तो भी महापातक के रूप में माना जाएगा। ध्यान रखना। आपने देखा भी होगा कि बागेश्वर धाम, या आपने देखा होगा कि हमारे गुरुदेव पांडवकर सरकार गुरु शरण शर्मा जी, उनकी विशेष अनुकंपा है मेरे ऊपर, तो उनके आपने उनका भी देखा होगा कि वो कोशिश रखते हैं कि अपने पांव ना छुआएं। वे किसी भी व्यक्ति से व्यक्ति से भी पांव छुआना पसंद नहीं करते, स्त्री का तो मतलब ही नहीं बनता। तो वो यही कारण होता है कि जब कभी आप किसी को छूते हो, जब साधना करने वाला साधक जब किसी को छूता है तो उसकी निगेटिविटी प्लस हमारी पॉजिटिव उसके अंदर ट्रांसफर हो जाती है तुरंत, एकदम करंट का संचार, जैसे निगेटिव और इधर से उनको मिलाओगे तो तुरंत करंट ट्रांसफर हो जाता है। तो इसी प्रकार आप किसी दूषित व्यक्ति या किसी भी व्यक्ति से या किसी स्त्री को आप जैसे संपर्क करेंगे तुरंत उसकी निगेटिविटी अपने अंदर आने शुरू हो जाती है और पॉजिटिव इधर से उधर ट्रांसफर हो जाती है। मिनटों सेकंडों में होता है ये चीज। कई बार क्या होता है कि आपने किसी लड़की या किसी को आपने आलिंगन किया, यानी कि उसको उसको आपने गले लगाया, गले लगाते ही समझ ले कि आपकी पूरी पूजा भक्ति का फल तुरंत समाप्त हो जाता है, तुरंत हो जाता है। ये चीजें प्रैक्टिकल की हुई है। जो मैंने आपको चीज बताई है, गूढ़ रहस्य एकदम सफल साधना बताई है। निष्ठा नियम के साथ इस साधना को कर लो, गारंटी से सफलता मिलेगी, गारंटी से। लेकिन मैंने पहले कहा है यदि आप नियम रख सकते हैं तो साधना को करें, अन्यथा भाई बिल्कुल ना करें, बिल्कुल ना करें, क्योंकि इन साधनाओं में नियम अति आवश्यक होता है। आपके इस तरीके से करने से चालीस दिन आपके पूरे हो गए, साधना में आपको अनुभव भी हुए, साधना में आपको आशीर्वाद भी मिल गया। अब आपको क्या करना है चालीस दिन बाद, क्योंकि फिर आप बाद में कमेंट्स करते हो तो मेरे पास कमेंट्स के जवाब मैं नहीं दे पाता, हजारों कमेंट्स डेली आते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर चैनल के अबाउट सेक्शन में है, हजारों लाखों की तादाद में मैसेज आ रहे हैं, भाई इतने मैसेज कहां से पढ़ लूंगा, एक नहीं पढ़ पाते इतने मैसेज। तो इसलिए मैं वीडियो में कोशिश करता हूँ सब चीज वीडियो में बता दी जाए। एक बात मैं आपको बता दे रहा हूं कि इस चैनल से जो अर्निंग होती है वो इन मंदिरों के कार्य में लगाई जाती है। इस मंदिर में हम किसी से कुछ नहीं लेते, हमारी कमेटी पैसे कोई पैसा नहीं लिया जाता इस मंदिर के लिए, ना ही हमारी ऐसी कोई विशेष कमेटी है जिसके लिए जिससे हम पैसा लेते हैं मंदिर को चलाने के लिए। इस मंदिर में जो भी खर्च होता है, ये इस मंदिर यही नहीं, बहुत बड़ा मंदिर है, पीछे तक है, उधर तक है मंदिर ये, तो इसमें जो भी खर्च होता है टोटल मैं खर्च करता हूँ, टोटल टोटल अपने खुद करता हूँ। कहां से करता हूँ? इस चैनल की अर्निंग से जो होता है वो इस मंदिर के कार्य लगाया जाता है। इसके अलावा भी मैं दो तीन संस्थाओं में जुड़ा हूँ। श्री बाबा अमरनाथ हमारा शिविर लगता है, कांवड़ सेवा शिविर में हमारा शिविर लगता है, मैं उनसे भी से जुड़ा हूँ, तो वो सभी अर्निंग जो होती है इस तरह के कार्यों में लगाई जाती है। आप ऐसा ना सोचे भाई इन चैनलों से मैं कमाई करके अपना कर रहा हूँ, अपना ही नहीं करता, धार्मिक कार्य में लगाई जाती है। तो अब आती है मेन टॉपिक की बात। एक बात बता दे रहा हूँ कि चालीस दिन बाद आपको क्या करना था, मैं भूल गया था, आपको बता दे रहा हूँ। चालीस दिन जब आपके पूरे हो जाएंगे तो चालीस दिन बाद आपने करना क्या है, आप कोई भी भोग प्रसाद आप बनवा लीजिए। जैसे कि आपने ज्यादा नहीं ज्यादा नहीं तो कम से कम कम से कम पांच किलो लड्डू या ग्यारह किलो लड्डू, या फिर आपने कुछ रोट बनवा ली, जैसे कि पांच किलो आटे का या ग्यारह किलो आटे का रोट बनवा लेना है।
या फिर आपने केले लेकर आ जाने हैं, आपने पंद्रह बीस दर्जन केले लेकर आ जाने हैं। तो इस तरह का कोई भी प्रसाद जिसको आप वितरित कर सके, जिसको आप वितरित कर सके, तो ऐसा कोई भी भोग प्रसाद आपने Hanuman Ji के मंदिर में जाकर पहले भोग लगाए, वहां पर उनके नाम का भोग निकाले। मैं एक बात और बता दे रहा हूं, बहुत सारे साधक ये बहुत बड़ी गलती करते हैं कि जब आप प्रसाद लेकर आते हो, लाते तो इतना सारा प्रसाद हो और Hanuman Ji के चरणों में दो दाने रखकर भोग लगाकर चले जाते हो, फिर बारह वो सब कुछ बांट देते हो। भाई ये मत सोचना कि मैं अपने लिए कह रहा हूं, मैं अपने लिए नहीं कह रहा हूं, मैं आपके लिए एक बात बता दे रहा हूं कि जैसे आप बालकों में बांट रहे हो दो दो केले या एक एक लड्डू, या आप उनको एक दोनों में भोजन दे रहे हो, कुल मिलाकर भगवान के नाम की भी एक पत्तल निकाल ली जाती है। पत्तल यानी कि एक व्यक्ति का भोजन या एक व्यक्ति को जितना प्रसाद देना है उतना प्रसाद Hanuman Ji के चरणों में, श्री राम जी के चरणों में वहीं पर छोड़कर आना चाहिए। दो दाने भोग नहीं लगता कभी भी, ध्यान रखना, इतना लगाया जाता है और हम भगवान को थोड़ा बढ़ाकर ही लगाना चाहिए भोग, और वो वहीं पर छोड़ना चाहिए, क्योंकि वो भोग प्रसाद जो वहां का पुजारी है, अगर उसमें से उसमें से एक दाना भी खा लिया तो आपका स्वीकार हो जाता है। तो इसलिए इतना भोग प्रसाद वहां पर चढ़ा कर आना चाहिए। तो आपने वहां पर भोग लगवाकर मंदिर में, उसके बाद में वह प्रसाद आपको बालकों में बांट देना है। इस बीच में यदि आपके आसपास वानर रहते हैं यानी बंदर रहते हैं, तो उनको भी आप बीच बीच में आप उनको केले खिला सकते हैं, उनको कोई मिठाइयां खिला सकते हैं, उनको फ्रूट इत्यादि जो भी आपके पास सेवा उपलब्ध होती है उनकी आप सेवा कर सकते हैं। इन चालीस दिनों में आपको बड़े निष्ठा नियम के साथ इस साधना को आप करें, बड़ी ही पावरफुल साधना है, एकदम सटीक साधना है, क्योंकि मैंने आज आपको वो चीज बताई है जो हमने काफी टाइम पहले की और रिजल्ट बहुत बढ़िया है। सभी भक्तों को जय श्री राम।